दोस्तों नमस्कार, the saviour studies में आपका स्वागत है। हम पढ़ रहे थे सिंधु घाटी सभ्यता के बारे में और सिंधु घाटी सभ्यता पर जो आज हमारा वीडियो है ये तीसरा और अंतिम वीडियो होगा। तो जो भी जानकारी बची हुई थी वो इस वीडियो में हमारी पूरी हो जाएगी और कोशिश यही रहेगी कि और बेहतर कंटेंट आगे भी लाता रहूँगा आप लोगों के लिए। और वीडियो में कमेंट करिए, लाइक करिए, अपने भाई का हौसला बढ़ाइए ताकि और भी मेहनत कर सकूं मैं। सब्सक्राइब करिए चैनल को, ठीक है। तो चलते हैं अपने पॉइंट पे। आज हम लोग पढ़ेंगे स्थान और अवशेष के बारे में। हम जानते हैं कि सिंधु घाटी सभ्यता आद्य ऐतिहासिक सभ्यता थी। तो <clears throat> इसमें जो है खुदाई से प्राप्त जो है अवशेष मिले और उनका अध्ययन किया गया, जिससे पता चला कि यहाँ पर एक सभ्यता थी। तो कौन-कौन से जगह हैं, उन जगहों से कौन-कौन से अवशेष प्राप्त हुए हैं, क्या-क्या हमको मिला है, ये पढ़ेंगे। फिर प्रमुख नगर पढ़ेंगे और नगरों के खोजकर्ता कौन थे ये समझेंगे, और कब-कब उन नगरों की खोज हुई है ये भी हम इसमें देखेंगे। और इसके अतिरिक्त अगर बात की जाए तो यहाँ हम देख रहे हैं कि पतन के कारण जो सिंधु घाटी सभ्यता थी उसका पतन कैसे हुआ, इस पर भी हम बात करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं हम। यहाँ पर हम देख रहे हैं स्थान और अवशेष। तो सबसे पहले हमारा हड़प्पा है। हम जानते हैं कि हड़प्पा की ही खोज पहले हुई थी, ठीक है। तो हड़प्पा से हमको क्या-क्या मिला है? मुहर पर एक श्रृंगी पशु। जैसा कि हम जानते हैं कि हड़प्पा की सभ्यता में पशु पूजा, वृक्ष पूजा प्रसिद्ध थी। तो मुहरों पर एक श्रृंगी पशु का चित्र मिला हुआ है। जो वहाँ के मुहर थे उन मुहरों पर एक श्रृंगी पशु का चित्र अंकित है और तांबे से बनी इक्का गाड़ी भी उपलब्ध हुई है यहाँ से खुदाई में। विशाल अन्नागार, ये लोग फसल जो उगाते थे तो उसका भंडारण भी करते होंगे। तो फसल का भंडारण करने के लिए, स्टोर करने के लिए जो जगह बनाया गया, तो विशाल अन्नागार भी यहाँ से प्राप्त हुआ है। अगला शहर है हमारा मोहनजोदड़ो, ठीक है। तो मोहनजोदड़ो से तीन मुख वाले देवता पशुपति मतलब शिव जी की, ठीक है, मूर्ति की प्राप्ति हुई है। मुहर पर जो अंकित है वो भी प्राप्त हुआ है। और नर्तकी की कांस्य मूर्ति, ठीक है, नृत्य करती हुई महिला की कांसे की मूर्ति प्राप्त हुई है। कांसे की मूर्ति इसलिए क्योंकि यह एक कांस्य युगीन सभ्यता थी। जो भी धातु कर्म होते थे वह कांसे के आधार पर होते थे। कांसे की वस्तुएं बनाई, जो भी हथियार वगैरह जो भाई उपकरण ये बनाते थे वो कांसे के उपयोग से बनाते थे, कांसे का प्रयोग करते थे। तो कांस की मूर्ति मिली है और विशाल अन्नागार यहाँ से मिला है और स्नानागार भी मिला है। ठीक है, विशाल अन्नागार और स्नानागार यहाँ से मिला है। जो मोहनजोदड़ो से हम देख रहे हैं कि जो स्नानागार मिला है वह एक विशाल स्नानागार है। ठीक है, जिसका साइज यहाँ लिखा हुआ है जो कि ग्यारह दशमलव आठ आठ मीटर लंबा है, सात दशमलव जीरो एक मीटर चौड़ा है और दो दशमलव चार तीन मीटर गहरा है। तो ये जो है मोहनजोदड़ो से प्राप्त स्नानागार के बारे में ये बात रही है। अगला जो शहर है वो है चहुदड़ो। तो चहुदड़ो से मनके बनाने के कारखाने, बीड्स बनाने के कारखाने जो मोती बनाते थे, गुड़िया जिसे हम कहते हैं आम देहाती भाषा में, जिसको गूंथ करके माला बनाया जाता है, तो मल मनके बनाने के कारखाने हमको चहुदड़ो से प्राप्त हुए हैं। अगला जो शहर है कालीबंगा। तो कालीबंगा से हमें जूते हुए खेत, ऐसे खेतों के अवशेष मिले जो कि जूते हुए थे, उसमें फसल उगाने की तैयारी हुई होगी, तो जूते हुए खेत मिले। और नक्काशीदार ईंट, ईंट जो मिले उस पर नक्काशी की गई थी, उस पर डिजाइन बनाए गए थे, तो नक्काशीदार ईंट हमको प्राप्त हुई है। अग्निवेदिका प्राप्त हुई। अग्निवेदिका प्राप्त हुई, इसका मतलब ये निकलता है कि ये लोग भी यज्ञ वगैरह करते होंगे, तो अग्निवेदिका मिली है। और पक्के पके मिट्टी का हल प्राप्त हुआ है, एक ऐसा हल प्राप्त हुआ है जो कि पकाई गई मिट्टी से बनाया गया है। तो ये सब चीज़ें हमको मिली हैं कालीबंगन से। अगला जो शहर है वो हमारा है कोटदीची। कोटदीची के पत्थर के वाणाग्र मिले हुए हैं, जो बाण का अगला हिस्सा है वो पत्थर का बना हुआ मिला है। रंगपुर की बात करते हैं तो यहाँ से चावल की भूसी और गेहूं की खेती होने के प्रमाण मिले हैं। अगला शहर है रोपड़। रोपड़ से मानव के साथ कुत्ते भी दफनाए हुए प्राप्त हुए हैं। जो मनुष्य दफनाए गए हैं अपने मृत्यु के बाद, उनकी मृत्यु हो गई और उनको दफना दिया गया, तो उनके साथ साथ कुत्ते भी दफनाए गए हैं, ऐसा भी प्रमाण हमको मिलता है। आगे हम बढ़ते हैं तो ये प्रमुख शहर एक और है लोथल। लोथल जो था वो सिंधु घाटी सभ्यता का प्रमुख बंदरगाह था। तो लोथल से क्या मिला? बंदरगाह होने का प्रमाण मिला है। और हाथी दांत का पैमाना, जो पैमाना या बाट वगैरह जो इस्तेमाल करते थे ये लोग, वो हाथी दांत के बने होते थे। युग्म समाधान, इसका मतलब ये है कि जब जो शव दफनाए गए हैं तो उसमें युग्म समाधान है, शवाधान है। कहने मतलब ये कि एक शव को दफना रहे हैं और उसके बगल में एक और शव दफनाए जा रहे हैं, तो इसको हम कहेंगे युग्म शवाधान। चावल के दाने प्राप्त हुए, जौ प्राप्त हुआ, नाव और खिलौना भी लोथल से प्राप्त हुआ है। ठीक है, जो अंतिम शहर है वो है बनमाली। यहाँ से मिट्टी से बना हल का खिलौना प्राप्त हुआ है। तो ये रहे प्रमुख स्थान और खुदाई में प्राप्त अवशेषों का विवरण इस प्रकार से हमें मिलता है। आगे हम बात कर लेते हैं प्रमुख नगर खोजकर्ता और किस सन में उन नगरों की खोज खोजकर्ताओं ने की थी, पुरातत्वविदों ने किस सन में नगरों की खोज की थी, तो यहाँ पर हम देखेंगे। तो पहला शहर है हड़प्पा। हड़प्पा की खोज दयाराम साहनी ने 1921 ईस्वी में की थी। अगला शहर मोहनजोदड़ो। मोहनजोदड़ो की खोज राखल दास बनर्जी 1922 में। चहुदड़ो एनजी मजूमदार 1931। कालीबंगा बीवी लाल और बीके थापर, ये दोनों लोग मिलकर के उन्नीस सौ तिरपन में कालीबंगा शहर की खोज की थी। कोटदीची, इसका खोज करते हैं फजल अहमद, और कब करते हैं? उन्नीस सौ तिरपन में। अगला जो शहर है रंगपुर है, तो रंगनाथ राय, रंगपुर नाम है और रंगनाथ राय राव इसकी खोज करते हैं। तो रंगनाथ राव ने खोज की थी रंगपुर की, और कब की थी? उन्नीस सौ तिरपन से उन्नीस सौ चौवन के बीच में की थी। अगला शहर आता है रोपड़। तो रोपड़ जो है यज्ञदत्त शर्मा, यज्ञदत्त शर्मा पुरातत्वविद थे जिन्होंने रोपड़ की खोज की थी, रोपड़ शहर की, और कब किए थे? उन्नीस सौ तिरपन से उन्नीस सौ छप्पन के बीच। अगला शहर है लोथल। लोथल की खोज भी कौन कर रहे हैं? रंगनाथ राव। कब कर रहे हैं? उन्नीस सौ पचपन में। अगला और अंतिम शहर है बनमाली। रविंद्र सिंह बिष्ट, रविंद्र सिंह बिष्ट ने खोज की थी उन्नीस सौ चौहत्तर में बनमाली की। तो ये तो बात रही प्रमुख नगर और उनके खोजकर्ता, और समय भी हम देख लिए कि कब कब इन शहरों की खोज हुई है। अब हम बात करते हैं कि सिंधु घाटी सभ्यता का पतन कैसे हुआ और इस पतन के विषय में विद्वानों के क्या-क्या मत हैं, तो इन पर हम विचार करेंगे। तो यहाँ हम देख रहे हैं कि पहला है आर्यों का आक्रमण। आर्यों का आक्रमण, तो आर्यों के आक्रमण से जो सहमति रखने वाले जो विद्वान हैं उसमें हैं व्हीलर हैं, स्टुअर्ट और पिगट हैं। ये लोग मानते हैं कि सिंधु घाटी सभ्यता एक शांतिपूर्ण सभ्यता थी। ये लोग युद्ध प्रेमी नहीं थे, शांति से जीवन व्यतीत करने वाले थे। और आर्य जो थे वो घुमक्कड़ थे, शिकारी थे। और जब आर्यों का हमला होता है तो सिंधु घाटी सभ्यता को ये लोग तहस नहस कर दिए और उसकी संस्कृति को, सभ्यता को नष्ट कर दिए और भारत की जो भूमि है इसमें आर्य सभ्यता की स्थापना हो जाती है। ठीक है, आगे हम बात करते हैं तो बाढ़ की बात आती है। बाढ़ के संदर्भ में अपने विचार व्यक्त कर रहे हैं मार्शल और एस आर राव। ये दो ऐसे विद्वान हैं जो ये मानते हैं कि बाढ़ के द्वारा सिंधु घाटी सभ्यता का पतन हो गया। तो इसमें कौन-कौन से विद्वान हैं? मार्शल हैं और एस आर राव हैं। अगला जो कारण बताया जा रहा है वो है जलवायु परिवर्तन। तो जलवायु परिवर्तन के बारे में अपना जो विचार व्यक्त कर रहे हैं वो हैं एन घोष। एन घोष ये कहते हैं कि जलवायु परिवर्तन हो गया, जो उपजाऊ जमीन थी वो मरुस्थल में बदलने लगी। ठीक है, तो जब फसल नहीं उग पाया, नदियां सूखने लगी होंगी और बारिश की कमी हो गई होगी, जिसके चलते वहाँ पर मानव जीवन को आगे चला पाना कठिन हो गया होगा और लोग या तो उस शहर को छोड़कर पलायन कर गए होंगे। लेकिन एक सवाल उठता है कि जब सिंधु घाटी सभ्यता से अगर लोग पलायन कर गए तो फिर गए कहाँ? क्योंकि एक बात और आती है कि सिंधु घाटी की जो सभ्यता थी उसकी लिपि प्राप्त हुई है, तो अगर उस जगह को छोड़कर कोई कहीं जाएगा तो अपनी लिपि, अपनी भाषा, अपनी संस्कृति लेकर जाएगा। ठीक है, तो अगर वो लोग इस क्षेत्र को छोड़कर अगर कहीं गए तो अपनी लिपि क्यों नहीं ले गए? और गए तो फिर किधर गए? वो कौन से लोग थे जो अपनी भाषा नहीं ले गए, अपनी लिपि नहीं ले गए? अकेले आदमी जाएगा, खाली हाथ जाएगा, फिर भी अपनी भाषा तो लेकर जाएगा। ये सोचने वाली सब बातें हैं। तो लगता नहीं है कि ये जो है जलवायु परिवर्तन से लोग मरे होंगे, बातें हो सकती हैं, लेकिन जलवायु परिवर्तन जब होता है तो एक घंटे में तो हो नहीं जाएगा, एक मिनट में हो नहीं जाएगा, धीरे धीरे होगा। तो जब जलवायु परिवर्तन जब धीरे धीरे होगा तो लोगों का पलायन भी धीरे धीरे होना चाहिए। तो ये तो रहस्य वाली बातें हैं, कंफर्म नहीं कह सकते कि ऐसा हुआ क्यों था। अगला जो कारण बता रहे हैं एम आर साहनी, ये कह रहे हैं कि जल प्लावन। जल प्लावन का होता है मतलब होता है जल प्रलय, और जल प्रलय की कहानियां बाइबिल में और जयशंकर प्रसाद की कामायनी में भी हमें देखने और पढ़ने को मिलता है। कहा जाता है कि जो है जल प्रलय हो गया, उसमें धरती जो है डूब चुकी है। बाइबिल में भी ऐसी एक कहानी आती है कि प्रलय होता है, पानी बढ़ते जाता है और एक नाव होती है, नाव पर एक बाइबिल के पात्र हैं जो कि संसार भर के प्राणियों में से एक एक को उसमें भर लेते हैं, नाव में भर लेते हैं। और जब पानी कम होता है तो नाव जो है पहाड़ से टकराती है और सभी उस पहाड़ पर उतरते हैं और फिर से एक नई मानव सभ्यता का जन्म होता है, नई मानव सभ्यता जो है फिर से पनपने लगती है। तो ये कहानियाँ हैं। तो जल प्लवन है, ठीक है। तो ये सारे जो कारण हैं जो विद्वान अपने अपने बारे में इस विषय में अपने अपने विचार व्यक्त कर रहे हैं, तो ये रहे पतन के कारण। तो उम्मीद करता हूँ आज का वीडियो आपको पसंद आया होगा, और वीडियो अगर पसंद आता हो तो वीडियो को शेयर करिए, लाइक करिए, अपने भाई का हौसला बढ़ाइए और चैनल को सब्सक्राइब करिए। नई जानकारी के साथ अगले वीडियो में फिर मिलते हैं।